ओके चलो भाई, आज हम लोग, अब हम लोग अगला जो हिसाब किताब है उसमें हम लोग बात करेंगे जैकोबियन की। जैकोबियन पे एक क्वेश्चन ज़रूर आता है, बहुत अच्छा क्वेश्चन होता है, थोड़ा कैलकुलेटिव होता है, इसलिए कभी-कभी लोग घबरा जाते हैं, but it is a very good question. मान लीजिए हमारे पास कुछ इक्वेशंस हैं, सपोज हमारे पास दो तरह के वेरिएबल हैं, हमारे पास यू वी डब्ल्यू इस तरह के वेरिएबल हैं और दूसरे हैं एक्स वाई जेड के बीच में। अब हम इन दोनों तरह के वेरिएबल्स में एक तरह से ट्रांसफॉर्मेशन करना चाहते हैं। हमारे पास जानकारी मान लो एक तरह के वेरिएबल की है, दूसरे तरह के वेरिएबल में इसकी हम जानकारी करना चाहते हैं, तो हमें क्या करना होगा, हमें जैकोबियन निकालना होगा। तो जैकोबियन ऐसा है, जैसे मान लीजिए यू वी डब्ल्यू है और हमारे पास दूसरा set of variable X Y Z है, तो ये हो जाएगा, कैसे हो जाएगा इसको, डेल यू, डेल यू के साथ एक्स का डेरिवेटिव ले लो, पार्शियल है, फिर डेल यू के साथ वाई का डेरिवेटिव ले लो, फिर डेल यू के साथ जेड का डेरिवेटिव ले लो, ऐसे ही वी ले लो, वी के साथ एक्स का, वी के साथ वाई का, वी के साथ जेड का, और आखिरी में हमारे पास यू वी डब्ल्यू है, डब्ल्यू के साथ एक्स का, डब्ल्यू के साथ वाई का, डब्ल्यू के साथ जेड का। तो इस तरह से जो पूरा डिटर्मिनेंट बन रहा है, this is the Jacobian, जो कि असल में you we से जब एक्स वाई जेड में आप ट्रांसफ़र करोगे, ट्रांसफॉर्मेशन करोगे, तो कौन सा उनके बीच में कनेक्टिंग टर्म होगा, जो कनेक्टिंग टर्म होगा वो ये जैकोबियन होगा। जैसे मान लो हो सकता है कनेक्टिंग टर्म माइनस वन की पावर एन यानी माइनस वन हो, तो इसका मतलब है जब यू वी डब्ल्यू के डोमेन से आप निकल करके एक्स वाई जेड के डोमेन में जाओगे तो आपको ये माइनस टर्म को अपने पास रखना चाहिए, रखना पड़ेगा। तो ये जैकोबियन का एक तरह से फिजिकल मतलब हो जाता है। अगर हम कुछ <clears throat> मतलब सोचें, जैसे मान लीजिए जे है, तो जे के साथ मान लीजिए यू वी के साथ आप एक्स वाई ले रहे हो, इसको आपने जे कहा, तो इसका इन्वर्स जो होता है वो कहेगा जे डैश। जे डैश मतलब क्या है, आपको एक्स वाई के साथ आपको यू वी लेना है, दोनों में अंतर होता है। पहले केस में क्या होगा, आपके पास del U by del X, del U by del Y और del V by del X, del V by del Y, इस तरह की डिटर्मिनेंट मिलेगी। और इस दूसरे केस में क्या होगा बच्चों, इसमें आपके पास del X by del U, del X by del V और दूसरी तरफ del Y by del U, del Y by del V, इस तरह की मैट्रिक्स बनेगी। तो ये दोनों में अंतर होता है, ऑब्वियस सी बात है दोनों उल्टे हैं, इसीलिए जे और जे डैश मल्टीप्लाई करोगी वन हो जाएगी। वैसा इसे टू को वन बाई टू यानी उसके इन्वर्स से मल्टीप्लाई करके हम एक पाते हैं, बिल्कुल वैसा ही कुछ मामला यहाँ पर भी है। ठीक है, एक चलते चलते कुछ सवाल करने से पहले हम एक चेन रूल को भी देख लेते हैं। चेन रूल भी हमारे पास है और चेन रूल भी पूछा है, मतलब यूज होता है। जैसे मान लीजिए आपके पास यू वी है और आप उसे आर एस इन दो वेरिएबल में चेंज करना चाहते हो, तो आप अब सीधे इस पे करने के बजाय हम इनके बीच में, यानी यू वी से आर एस में जाने से पहले बीच में हम एक्स वाई को भी एक मान लेते हैं। तो यू वी का एक्स वाई के साथ रिलेशन, फिर इसका इसके साथ रिलेशन, और इस तरह से हम यू वाई से आर एस में जाएंगे। तो ये कैसे होगा, जरा समझो। ऐसा होगा कि आप एक जैकोबियन निकालो यू वी का एक्स वाई के साथ में, फिर आप एक जैकोबियन निकालो एक्स वाई का आर एस के बीच में, और दोनों को मल्टीप्लाई कर दो। सर जब आप मल्टीप्लाई कर दोगे प्यारों, तो इस तरह से आपके पास ये एक चेन रूल आ गया है। This is this is called the chain rule, जैसा कि कैलकुलस में भी आप यूज करते हो। अब जो मेरा मकसद था <clears throat> आज की बात शुरू करने का, वो हम करने वाले हैं कि इम्प्लिसिट फंक्शन और रिड्यूसिबल और नॉन रिड्यूसिबल कंडीशन के साथ में। थोड़ा सा टेक्निकल बातचीत लग रही होगी, लेकिन दोनों पे क्वेश्चन आते ज़रूर। जैकोबियन के क्वेश्चन, अच्छा क्वेश्चन, डिफ़िकल्ट क्वेश्चन आने का मतलब है आपके इम्प्लिसिट फंक्शन के ऊपर आने वाले क्वेश्चन होंगे जो या तो रिड्यूसिबल हो गए या नॉन रिड्यूसिबल हो गए। हम जानबूझ के यहाँ पे टेक्निकल भाषा बोल रहे हैं क्योंकि किताबें इसी तरह के टेक्निकल भाषा में ही लिखी जाती हैं और गणित इसी तरह से टेक्निकली समझाई जाती है। तो समझिए आप सिंपल, लेकिन बोलिए आप उसको उसकी टेक्निकलिटी के साथ। सो हम क्या करने वाले हैं, इम्प्लिसिट फंक्शन जो कि नॉन रिड्यूसिबल है, एक्सप्लिसिट में कन्वर्ट ना हो, तो हमारा है हिसाब किताब, हम इम्प्लिसिट फंक्शन के बारे में बात करने वाले हैं जो कि रिड्यूसिबल हैं इम्प्लिसिट में। किसमें रिड्यूसिबल है? सॉरी, एक्सप्लिसिट में। एक्सप्लिसिट में रिड्यूसिबल है। तो इम्प्लिसिट फंक्शन जो एक्सप्लिसिट फंक्शन में रिड्यूसिबल हो जाते हैं। और दूसरा केस ये होगा, हम ऐसे इम्प्लिसिट फंक्शन की बात करेंगे, ऐसे इम्प्लिसिट फंक्शन की जैकोबियन निकालेंगे जो कि कन्वर्ट नहीं हो सकते हैं एक एक्सप्लिसिट फंक्शन में, एक्सप्लिसिट फंक्शन में कन्वर्ट नहीं हो सकते। अब अगर आप यहाँ पर थोड़ा अचंभित हो रहे हो कि सर ये बड़े बड़े वर्ड यूज करना शुरू कर दिया, इम्प्लिसिट, एक्सप्लिसिट, इम्प्लिसिट, एक्सप्लिसिट, तो इसका मतलब क्या है? तो मतलब आप करते करते समझिएगा, यहाँ पर कोई परिभाषा देने की अ, अभी तो ज़रूरत नहीं है। आपको परिभाषाएं तो हर जगह मिल जाएंगी आज की डेट में, आप कहीं भी सर्च कर सकते हो, but it is important to understood that what is doing, तो what is happening को आपको समझना है, उसको देखते हुए हो क्या रहा है। चलिए शुरू करते हैं <clears throat> अपनी कहानी का। एक हम प्रॉब्लम लेते हैं, हमारे पास एक प्रॉब्लम है। Let us start a problem. Problem ये है कि आपके पास x plus y plus z, this is something like u, okay, y plus z, this is something v, and Z is something U V W. Even यहाँ पर हो जाएगा वी इंटू यू, ये ऐसा है। इक्वेशन नंबर वन में यू है, इक्वेशन नंबर टू में यू वी है, इक्वेशन नंबर थ्री में यू वी डब्ल्यू है, और जैसे यहाँ इक्वेशन नंबर वन में लेफ्ट साइड में एक्स वाई जेड था, फिर दो बचे वाई जेड और आखिरी में जेड बचा। तो एक तरफ इधर आप देख रहे हो बढ़ते जा रहे हैं टर्म और इधर घटते जा रहे थे टर्म, इस तरह से, ठीक है, एक पैटर्न देख रहे हैं आप। अब हम चाहते क्या हैं, अब हम चाहते हैं, अब हमें निकालना क्या है, हमें निकालना है जे इज इक्वल टू, मतलब जैकोबियन निकालना है। जैकोबियन कैसा, एक्स वाई जेड का यू वी के साथ में। तो इसका मतलब है हमें कैसे टर्म की जरूरत पड़ेगी। अगर हम इसको लिखना चाहें तो जाएगा del x by del U, del x by del V, del x by del W. Similarly थोड़ा सा रुक करके इसको लिख लेते हैं, Y by W, del x Y Z by U, Z by V, Z by W, ये है। तो आपको x का फंक्शन u के टर्म में निकालना है, ये तो लिखा है ना x का u के साथ फंक्शन। इसका मतलब है हमें एक ऐसी क्वेश्चन चाहिए जहां ऐसा लिखा हो, आपके पास ऐसा हो कुछ कि x is equal to some form of u v w, इस तरह से लिखा हो, मतलब एक कोई फॉर्म लिखा हो उसका, तो हमें इसको रिड्यूस करना पड़ेगा। तो अभी हमारे पास u है, फिर मिक्स है, u v है, फिर यू वी डब्ल्यू है, यहाँ एक, एक दिख रहा है कि z बराबर ये सब है, लेकिन यहाँ मिक्स है, तो कैसे करेंगे? तो पहले इसको रिड्यूस करना है। तो हमारा प्रोसेस क्या, प्रोसेस क्या होना चाहिए, पहले हमें रिड्यूस करना है। रिड्यूस करने के लिए देखो आप ऐसा करो, आपके पास y है तो y में z की वैल्यू रख दो। Z की वैल्यू कितनी है, z की वैल्यू है u v w, और यहाँ रख दोगे तो ये हो जाएगा v plus u v into u. आपने z की वैल्यू उठा करके यहाँ पर रख दी, तो यहाँ से y बराबर क्या हो जाएगा, u v minus u v w, ये आ गया। कोई जरूरत नहीं, कॉमन लेने की कोई जरूरत नहीं, नहीं है। अच्छा एक तो ये आ गया। अच्छा अब हमें क्या निकालना है, अब ऐसा करो जो तुम्हारे पास वाई जेड है इसको उठा करके यहाँ रख दो, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी, x बराबर हो जाएगा वाई जेड की जगह पे क्या है तुम्हारे पास यू वी है इज इक्वल टू you, तो x बराबर क्या हो जाएगा u minus you we. तो इसको मान ले इक्वेशन नंबर ए, इसको मान ले इक्वेशन नंबर बी, और ये इक्वेशन नंबर सी तो है। तो हमारे पास x की इक्वेशन है, हमारे पास y की इक्वेशन है, हमारे पास z की इक्वेशन हो गई। I hope I am clear. Now now you need to calculate the Jacobian. तो जैकोबियन में जरा थोड़ी देर के लिए हम एक थोड़ा अलग रंग से लिख लेते हैं। जरा बताओ भाई del x by del u क्या होगा, del x by del u, तो आपके पास x ये है ना, ये है, तो ये हो जाएगा del x by del u हो जाएगा वन माइनस we.
ठीक है ना, वन माइनस वी हो जाएगा। ओके, जरा del x by del y calculate करो तो डेल एक्स बाई नहीं नहीं del x by del v चाहिए हमें, वाई नहीं वी चाहिए, तो यहाँ से जाएगा तो बचेगा माइनस वन। देखो यहाँ पर, यहाँ पर वी के साथ डिफ्रेंशिएट करोगे तो माइनस यू बचेगा, माइनस यू बचेगा। अच्छा, del x by u v w, w क्या होगा भाई, एक्स में तो डब्लू है ही नहीं तो ये जीरो हो जाएगा। ऐसे ही del y by del u क्या होगा, वाई है, यू यहाँ पर है, यू यहाँ पर है, तो ये जाएगा v minus v w. Del y by del y by del v, तो यहाँ पर v है, यहाँ पे v है, तो जाएगा u minus U W. और del y by del w क्या होगा भाई, del y by del w, हाँ minus u v, minus u v. Simple से डिफ्रेंशिएशन का रूल यूज कर रहे हैं। और ऐसे ही x y z by u क्या हो गया, okay z by u v w, okay del z by del v u w, del z by u v w, u v. तो हमारे पास जो ये नौ टर्म है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ के नौ टर्म का हिसाब किताब हमने यहाँ पर लिख लिया। अब हम इसको, चूँकि हमें निकालना है ना जे की वैल्यू, तो जे की वैल्यू को हम लोग रख लेते हैं। तो जे बराबर जे के लिए क्या है, x y z divided by u v w. सारी वैल्यूज हमने निकाली, बारी बारी से रख लेते हैं। तो one minus v minus u zero, v minus v w, u minus u w minus u v, v w, u w, u v, ये हो गया। अब क्या करोगे, अब इस डिटर्मिनेंट को आपको सॉल्व करना है। तो सॉल्व करने के लिए आपके पास <clears throat> कुछ ऐसा हो जाएगा, वन माइनस we, तो ये आ क्या हो गया, ये हो गया। आपके पास क्या बचेगा, आपके पास बचेगा u minus u w multiplied by u v minus minus plus u square v w bracket close. और फिर आप इसको लोगे तो ये टर्म आपके पास हो जाएगा, ये टर्म हो जाएगा, तो minus into minus u bracket में v minus v w u v minus minus plus u square v w, ये हो गया। अच्छा, तो जैकोबियन हमारे पास क्या हो जाएगा, वन माइनस वी यहाँ बच रहा है भाई, यहाँ क्या करेंगे, यहाँ हो जाएगा यू स्क्वायर वी. थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है, कुछ भी बस ध्यान ही है यहाँ पे, सारी आपका जो मतलब है वो ध्यान से है। तो प्लस यू, और यहाँ कितना होगा, u v square minus u w v square कुछ गड़बड़ हो गई क्या? V minus V V square U W V square और यहाँ कितना हो जाएगा? यहाँ क्या हो जाता? You square V W चलो ठीक है you square V W ठीक है you we square कहीं कुछ गड़बड़ हो रहा है, कट जाना चाहिए। जैसे यहाँ तो कट गया, ये इसको इसको कैंसिल हो गया। यहाँ पर यहाँ पर हमारे पास क्या होना चाहिए? यहाँ हमारे पास फिर से देख ले क्या। यहाँ you we है you we है we minus V W यहाँ पर ये टर्म कैसे आया होगा? इसको इससे मल्टीप्लाई किया, इसको, ओह, देखो यहाँ पर है माइनस you we, यहाँ है वी वी तो we square होगा, हाँ we square होगा, हाँ। तो अगर we square होगा तो ये we square इसको कट जाएगा, वही तो कहें यहाँ पर इसको कट जाना चाहिए। तो ये हो गया वन माइनस we, यहाँ हो गया you square we और नॉर्मल ब्रैकेट लगा दें plus U square V square, ये हो गया। फिर कोई गड़बड़ हो गई, बिल्कुल गड़बड़ हो गई, ये हो गया, ऐसा हो गया ना, इसका इसके साथ मामला सेट, इसका इसके साथ। अब देखो तो अब ये हो जाएगा U square V minus U square V square plus U square V square, दोनों का कैंसिल, आपके पास आंसर आ गया you square we. तो ये वो फॉर्मूला है, ये वो इक्वेशन न्यूमेरिकल है जहाँ पर हमने हम रिड्यूस रिड्यूस कर पा रहे थे, रिड्यूसिबिलिटी थी हमारे पास, तो हमने इसको इस तरह से लिख दिया, ठीक है। <clears throat> अब हम अगला क्वेश्चन करेंगे जो कि ये क्वेश्चन तो रिड्यूसिबल था, अब हम करेंगे जहाँ इररिड्यूसिबल है। और ये क्वेश्चन ऐसा है जो कि <clears throat> पहले आ भी चुका है उन्नीस बीस में आपके आपके प्रॉब्लम एग्ज़ाम में उन्नीस बीस में और उसके पहले भी आया है, इवन एक बार बाद में भी आया है, थोड़ा बदले हुए फॉर्म में। हमारे पास फार्मूला है कि U cube V cube plus W cube, इसकी वैल्यू किसके बराबर है, एक्स वाई जेड। एक पैटर्न देखिएगा। फिर है U square V square W square is equal to X cube Y cube Z cube, ठीक है। और फिर है U V W is equal to X square Y square Z square.
इस तरह का कुछ है। अब यहाँ पे देखो दोनों तरफ तीन वेरिएबल you V W, इधर भी तीन वेरिएबल, तो वेरिएबल आपकी संख्या तीन है। लेकिन अब सोचो कि किसी तरह से हम इस पूरे और निकालना क्या है हमें, हमें निकालना है J U V W divided by X Y Z. ये कहीं भी रिड्यूस होते हुए नहीं दिख रहे हैं, मतलब हम ऐसा नहीं ले सकते कि यू बराबर समथिंग, we बराबर समथिंग, डब्ल्यू बराबर समथिंग या एक्स बराबर समथिंग, वाई जेड की वैल्यू लिख सकते हैं। तो ये, ये जो मामला है ना, ये इररिड्यूसिबल कंडीशन में पहुंच चुका है। इसको अगर हम करना चाहेंगे बहुत मतलब डिफ़िकल्ट होगा ट्रेडिशनल तरीके से। तो इसका तरीका क्या है, इसका तरीका ये है कि चलो कुछ इन, कुछ एक इंटरमीडिएट फंक्शन, मतलब इनको हम एक फंक्शन के फॉर्म मानते हैं, जो पॉलिनोमियल हैं इनको एक फंक्शन मान लेते हैं। तो ऐसी स्थिति में <clears throat> हमारे पास एक जो फार्मूला आता है वो कुछ ऐसा होता है। फार्मूला हम ऐसा लिखेंगे कि जैसे आपके पास कुछ होगा, जैसे इसको अगर मैं लिखना चाहूँ तो ये जाएगा जे, सपोज हम माने U V W sorry divide by X Y Z, ये है। तो यहाँ पर आपको माइनस वन की पावर एन लिखना पड़ेगा। N is what, N is the number of variable on any side. Left में देखोगे तो यू वी डब्ल्यू तीन तरह के हैं, राइट में देखोगे you x Y Z तीन तरह के हैं, तो एन की वैल्यू थ्री हो जाएगी। फिर आप क्या करोगे, आपको ये लिखना है जे, तो जे आप निकालोगे, कोई फंक्शन मानोगे एफ वन एफ टू और कोई फंक्शन मानोगे एफ थ्री, और उसको आप एक्स वाई जेड के साथ में डिफ्रेंशिएट करोगे, ठीक है ना। उसके बाद फिर आप लोगे जे, और अब की बार क्या रखोगे, F one function F two function F three. Just let me charge the battery, just one minute. Okay, so f1 f2 f3 divided by u v w. टेढ़ा मेढ़ा क्यों हो रहा है भाई? हम्म, इस तरह का, इस तरह का अब हम, अ, फंक्शन, इस तरह का पूरा माया जाल फैलाएंगे। अब आप कहोगे सर ये तो लंबा हो जाएगा, बिल्कुल भाई लंबा हो जाएगा, और ये अच्छा क्वेश्चन है, लंबा क्वेश्चन है, करना है आपको, जैकोबियन क्वेश्चन कर लीजिएगा, अच्छे नंबर मिल जाते हैं, साफ साफ करोगे, सुंदर सुंदर राइटिंग बनाओगे तो अच्छे नंबर मिल जाएंगे। अब भाई इसमें शुरुआत कैसे करें, एक ये एक्सप्लिसिट फंक्शन में कन्वर्ट नहीं हो सकता। एक्सप्लिसिट फंक्शन का मतलब यही है कि हम डेफिनेटली you we के टर्म में सब कुछ या एक्स वाई जेड के टर्म में सब कुछ नहीं ला सकते हैं। तो ऐसा करने पे अब हम क्या करें, ठीक है, अब हम एक काम करते हैं, अब हम ज़बरदस्ती वाला थोड़ा सा यहाँ पर रखेंगे कि चलो भाई ऐसा है, हम एक फंक्शन मान लें एफ वन। आप कहोगे सर एफ वन कुछ भी ऐसे थोड़ी आप एफ वन कुछ भी आओ और लिख दो, हमने कहा नहीं एफ वन हम ऐसा लिख रहे हैं, जैसे U cube plus V cube plus Z cube, ये पहली इक्वेशन है तुम्हारी। अब तुम क्या करोगे, इसमें इन सबको इधर ले जाओ, तो x minus x minus y minus z, तो आपको राइट साइड जीरो। हमने कहा नहीं, राइट साइड जीरो नहीं है, हम उसको, हम उस पूरे जीरो को जो लेफ्ट साइड में जो सारा एल्जेब्रिक एक्सप्रेशन आ रहा है इसको एक फंक्शन मान लेते हैं, ठीक है। फंक्शन की जो भी वैल्यू आएगी वो तो बात की बात है। तो हमने x को इधर किया minus x minus y minus z, and this whole thing is a function. ऐसे ही अगर आपसे कहा जाए कि भाई एफ टू की वैल्यू लिखो तो ठीक है, अब तो हम समझ गए ना, ट्रिक समझ गए हैं। तो हम लिखेंगे u square v square w square minus x cube minus y cube minus z cube. अच्छा एफ थ्री अब हम और समझ गए हैं, तो हम लिखेंगे u plus v plus w minus x square minus y square minus z square. Okay, so this is how हमने F one F two F three यहाँ पर निकाल लिया। याद रखना ये क्वेश्चन आया है बीस तक का, बीस में तो आया ही था डेफिनेटली, और उससे पहले भी आता रहा है। कोरोना के दौरान थोड़ा इस तरह के क्वेश्चन पे ब्रेक लगी थी, आ, लेकिन अब, अब ये अच्छा क्वेश्चन है। अब यहाँ नंबर ऑफ वेरिएबल क्या है, राइट, राइट साइड में देखो एक्स वाई जेड तीन है, लेफ्ट में भी तीन है, तो इसका मतलब एन की वैल्यू कितनी है प्यारो, यहाँ पर एन की वैल्यू थ्री है, <clears throat> ठीक है, एन की वैल्यू थ्री है। अगर एन की वैल्यू थ्री आ गई, अब हमें ये सब निकालना है, del f by del x y z, क्या हो गया, और <clears throat> del f by del y, del f by del u del u, इस तरह की सारी वैल्यू निकालनी है। मेरे ख्याल से अभी क्या है ना, आप इसको कैलकुलेट कर सकते हो। सपोज अगर हमसे कहा जाए, आपसे कहा जाए कि जे की वैल्यू निकालो F one F two F three by x y z, तो आपके पास क्या बनेगी, एक मैट्रिक्स बनेगी del F one by del x की, del F one by del y की, del F one by del z की, del F two by del x की, del F two by del y की, del F two by del z की, del F three by del x की, del F three by del y की, del F three by del Z की, ठीक है, ये बन गई। अब भैया क्या करोगे, अब तुम जो है इन सब की वैल्यू निकालो, ठीक है ना। अब इन सब की आपको वैल्यू निकालनी है, तो कैसे निकालोगे, सिंपल तरीका है, वही उठा उठा के सारी चीज़ें रखना शुरू करो। जरा देखो यहाँ पर मैं सीधे लिखने की कोशिश कर रहा हूँ, यहाँ पर देखिए क्या होगा। तो डेल एफ को एक्स के साथ डिफ्रेंशिएट करोगे, एक्स के साथ डिफ्रेंशिएट करोगे तो क्या आएगा, डेल एफ वन को एक्स के साथ डिफ्रेंशिएट करेंगे तो एक्स के साथ डिफ्रेंशिएट करने पे क्या आएगा, कहाँ है एक्स, यही तो है, माइनस वन, या it's minus one, simple minus one, कहाँ गया ये है माइनस वन। कि यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे भी माइनस वन, जेड के साथ माइनस वन, गुड।
ठीक है। उसके बाद <clears throat> उसके बाद फिर एल एफ टू को एक्स के साथ करो तो माइनस थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ पे देखो ना ये है थ्री एक्स स्क्वायर, यहाँ हो जाएगा माइनस थ्री वाई स्क्वायर, ये माइनस थ्री जेड स्क्वायर, ठीक है, वाह बढ़िया। उसके बाद फिर क्या कर सकते हो, उसके बाद फिर भैया एक बार और काम करो, आप करो एक्स के साथ में तो जाएगा minus two x minus two y minus two z. अब मुझे बताओ क्या आप इसको सॉल्व नहीं कर सकते हो? मेरे ख्याल से यही सॉल्व कर लो, सही है। तो अगर इसको सॉल्व करोगे तो जाएगा माइनस वन और ब्रैकेट में क्या आएगा, माइनस ब्रैकेट में माइनस हो जाएगा six y square z minus six y z square, फिर ये हो जाएगा माइनस प्लस वन तो हो जाएगा minus three minus two six x square z minus six x z square, फिर माइनस वन, फिर ये हो जाएगा six x square y minus six y square x. Now this is the whole thing. कुछ कॉमन हो रहा है, वाई जेड वाई जेड हो रहा है, तो ये हो जाएगा, अगर यहाँ से हम कॉमन करना चाहें तो जाएगा माइनस सिक्स, ये क्या हो जाएगा वाई जेड, वाई जेड कॉमन हो गया तो ब्रैकेट में क्या बचा जेड, वाई जेड हुआ है ना, यहाँ से यहाँ बचेगा वाई माइनस जेड, यहाँ से क्या हो जाएगा सिक्स एक्स जेड कॉमन, तो यहाँ बचेगा एक्स माइनस जेड, और यहाँ से सिक्स एक्स वाई कॉमन तो जाएगा x minus y. I think I am on the right track. और कुछ हो सकता है यहाँ पर, अगर हम इनको इनको आपस में कर सकते हैं, कर सकते हैं, वाई जेड है इसको कॉमन ले लेंगे अगर हम, तो x minus z x y common ले लें, सिक्स कॉमन, सिक्स सब में कॉमन ले लें, ओके एक्स वाई, ठीक है, रिड्यूसिबिलिटी चलो छोड़ दो, <clears throat> यहीं पर रख देते हैं, लीव it here. Okay आगे देखेंगे इसको। ओके उसके बाद फिर क्या करना है हमें, अब कैलकुलेट करना है जे। जे अब हम कौन सा करेंगे, F one F two F three कहाँ गया, ऊपर है फॉर्मूला यू वी डब्ल्यू के साथ में, वाह वाह भाई वाह वाह, यू वी डब्ल्यू के साथ में, तो ये कितना हो जाएगा del F one by del U, Del F one by del V, del F one by del W. आप लोग मेरे साथ करते रहिएगा, ये कोई मूवी नहीं है आप देख रहे हो कि बैठ के बस इसको देखते रहो, करना पड़ेगा, गणित है, करोगे ही खुद अपने हाथ से तभी आएगा। <clears throat> हम्म, ये साइकिल चलाने जैसा है, कितने वीडियो देख लो, बॉडी बिल्डिंग कितने वीडियो देख लो, जब तक तो खुद लोहा उठा उठा के नहीं पटकोगे तुम्हारी मसल्स पे कुछ नहीं असर होने वाला। आँख की मसल्स, आँख पे जोर पड़ना है, उसके अलावा और कुछ नहीं वीडियो देखने से। तो भाई एफ का यू के साथ करेंगे डिफ्रेंशिएशन, तो एफ का यू के साथ डिफ्रेंशिएट करोगे, देखो कहाँ गया, एफ का एफ वन का यू के साथ में, तो कितना बचेगा थ्री you square यहाँ से, तो लिख देते हैं वही चीज़ भाई यहाँ पर, यहाँ बचेगा थ्री you square, ऐसे ही उधर जाएगा थ्री we square, ऐसे जाएगा थ्री डब्ल्यू स्क्वायर। और एफ टू के लिए क्या है you to you, <clears throat> तो ये हो जाएगा two U two V two W, और वहाँ पे डिफ्रेंशिएट करोगे तो यू वी डब्ल्यू है ना, तो वन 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 आ जाएगा, तो यहाँ हो जाएगा वन वन वन। इस प्रकार से हमारे पास ये एक रिलेशन आ गया। आ, <clears throat> यहाँ पर हम कुछ तो गुणा तो कर ही सकते हैं, तो थ्री you square बराबर two V two V minus two W, ठीक है, minus three V square is two U minus two V, वाह, और प्लस थ्री डब्ल्यू स्क्वायर बराबर two U minus two V. तो ये कुछ दो बाहर निकलेगा तो छः U square V minus W minus छः V square U minus V. I hope I am right. ना ना ना, यहाँ गड़बड़ हो जाएगा, माइनस है टू डब्ल्यू होगा, हाँ ये डब्ल्यू होगा, और प्लस सिक्स डब्ल्यू स्क्वायर बराबर you minus we. तो ये सब हमारे पास इस तरह से आ गया है। अब हम क्या करेंगे, अब हम क्या करना है यहाँ पर, अब हमें इनकी वैल्यू निकालनी है, है ना, इनकी वैल्यूज़ निकालनी है। तो अब हम करेंगे, देखो भैया थोड़ा लंबा है ना, झंझटी काम तो है ही है। आ, आपको चूँकि निकालना है J U V W by किसके साथ, एक्स वाई जेड, तो आपको क्या करना होगा, आपको माइनस वन की पावर थ्री हो जाएगा। और फॉर्मूला देख लेते हैं, फॉर्मूला है हमारा डेल एफ बाई, इसको ऊपर रखना है तो इसको पहले कैलकुलेट किया है, यानी कि आपके पास हो जाएगा सिक्स ऐसा लिखेंगे। Minus six y z y minus z plus six x z x minus z minus six x y x minus y बटे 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 six u square v minus W minus v six v square u minus W plus W square u minus v. अब देखो छः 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 सब छः यहाँ पर ख़त्म हो जाएँगे। सिक्स तो सारे ख़त्म हो जाएँगे और ये हमारे पास रिलेशन यहाँ पर बचेगा। हम्म, ये हमारे पास रिलेशन बचेगा तो आपका ठीक है। और मैं यहाँ यहाँ माइनस थ्री का माइनस वन हो जाएगा, minus one into minus one plus one और फिर माइनस वन माइनस वन, तो ये माइनस थ्री का मतलब ये माइनस हो जाएगा, तो ये माइनस एक तरह सोच लो इसको प्लस कर देगा, फिर इसको माइनस कर देगा, फिर इसको प्लस कर देगा, इस तरह से हम ये हो गया हमारा फाइनल आंसर। <clears throat> It's little bit, little bit नहीं, it's a quite lengthy, but you, you आपको थोड़ा सा इसको बार मतलब इस तरह के क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना है आपको। ऐसा नहीं कि यही क्वेश्चन आएगा तो कर पाओगे, अदरवाइज आप, uh, आपको आइडिया जो है ना वो मैं यहाँ पर दे रहा हूँ। तो ये आइडिया ये है हमारा इस तरह से काम करने का। और सवाल जैसा कि डिफरेंशियल कैलकुलस का सवाल है, आपके पास क्या दिया गया है, कोई फंक्शन u है और जो u है वो अपने आप में f एक फंक्शन है two x minus three y का, three y minus four z का, four z minus two x का। तो आपको ये सब कुछ प्रूफ करना है, ये जो पूरा एक्सप्रेशन है इसका क्या वैल्यू होगी, जीरो होगी, जो इसको प्रूफ करना है। ये जो क्वेश्चन है ये इससे पहले करीब सत्रह में भी आया है, सत्रह में भी आया था, सत्रह अठारह सेशन के लिए भी आया था, फिर एक साल छोड़ करके अठारह उन्नीस में नहीं आया, फिर उन्नीस बीस में आया था। तो और इससे पहले भी आ चुका है, इसका पहला भी रिकॉर्ड रहा है। तो ये अच्छा क्वेश्चन है और इस पर आप ये आपको इसको आपको करना ज़रूर चाहिए, अटैम्प्ट इसको आप कर सकते हैं, सिंपल है, कोई बहुत ज़्यादा दिक्कत वाला नहीं है। तो <clears throat> आपने आपने पढ़ा क्या है कि जैसे मान लीजिए आपके पास कोई फंक्शन है, मान लो you, you function होता, जैसे हम मान लें ए बी सी का, मान लो यू एफ इस तरह फंक्शन होता, तो आपको आप इसको कैसे लिख सकते हो? आपका मतलब है कि you function ए का भी है, बी का भी है, सी का भी है, तो इसके साथ में इसकी डिफरेंशिएबिलिटी हो सकती है। तो अगर आपको डी यू बाई मान लीजिए कोई वेरिएबल लेना है, यू को हमने डिफ्रेंशिएट करना है एक्स के साथ में, यहाँ एक्स है ना, तो ये कैसे हो जाएगा, ये हो जाएगा d u by d a, d a by d x, ठीक है। ऐसे ही आपके पास हो जाएगा d u by d b del b by del x, Del u by del c del c by del x. एक चीज़ देख रहे हो आप, हर जगह डेल एक्स यूज कर रहे हो और यू की फंक्शन ए का है तो यू ए के साथ डिफ्रेंशिएट हो जाएगा और ए फंक्शन ऑफ एक्स हो जाएगा, यू बी के साथ डिफ्रेंशिएट हो जाएगा, बी फंक्शन ऑफ एक्स हो जाएगा, you see के साथ डिफ्रेंशिएट हो जाएगा, सी फंक्शन ऑफ एक्स यहाँ पर हो जाएगा। अब ये ए बी सी क्या है, ये हम यहाँ डिफाइन कर सकते हैं। तो इस पूरे चीज़ को हमें मानना है तो हम मान क्या लेंगे, लेट ए कितना है, मान लो ए तुम्हारा ये वाला टर्म है two x minus two x minus three y. तो इसका मतलब अगर del a by del x करोगे तो यहाँ कुछ कुछ वैल्यू आएगी। बी क्या मान लो, बी दूसरा वाला मान लो three y minus four z, तो three y minus four z, और सी क्या होगा four z minus two x, ये हो जाएगा। अब जरा आप इसको रखो तो del u by del x है, पहला टर्म क्या है del u by del a, तो वो तो वो तो कुछ नहीं होगा आपका, del u by del a तो रहेगा ही ये। ए को एक्स के साथ डिफ्रेंशिएट करो, ये two x minus three y है, इसको डिफ्रेंशिएट करोगे तो two x minus three y को जब आप एक्स के साथ डिफ्रेंशिएट करोगे तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, यहाँ पर इसको मैं अलग कर देता हूँ, let me do it somewhere else, क्या हुई, हाँ उठ गया, चलिए इसको हम अलग कर लेते हैं। तो अलग हमें क्या करना है, हमारे पास d u by d a है। जरा देखिए यहाँ पर, यहाँ पर अगर आप del a by del x करोगे तो इसका मतलब होगा डेल बाई डेल एक्स आपको करना है two x minus three y, थोड़ा लंबा हो जाएगा, two del x by del x हो जाएगा, ये तो फंक्शन ऑफ एक्स है ना तो जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से आएगा टू, तो यहाँ आपके पास आ गया टू। फिर दूसरा टर्म देखो del u by del b, अब del b by del x, क्या बी के अंदर एक्स है, नहीं है, तो ये जीरो हो जाएगा। फिर हो जाएगा del u by del c, del c by del x, क्या डेल सी, सी में एक्स है, बिल्कुल है, तो यहाँ माइनस टू है ना, तो एक्स का डिफ्रेंशिएट करोगे तो माइनस आएगा, क्योंकि जेड है तो वो एक्स का डिफ्रेंशिएट जीरो कर देगा, तो ये आपके पास वैल्यू आ गई। तो आपके पास वैल्यू आ गई two del u by del a, बीच वाला टर्म हो गया जीरो, फिर बचेगा minus two del u by del c, तो आपके पास वैल्यू आ गई two time del u by del a minus del u by del c. अब अगर आप इसको टू को, और ये किसके बराबर है, del u by del x के, अब इसको अगर आप इस तरह से वापस ले आओ तो जब हम दो को इधर ले जाएंगे तो ये जाएगा एक बटा दो del u by del x is equal to del u by del a del u by del c. तो इस तरह से हमने एक टर्म निकाल लिया। अब यहाँ पे देखो आपका जो प्रश्न है उसका पहला हिस्सा one by two del u by del x जो है वो दिख रहा है, वो आ गया आपके पास और उसकी वैल्यू आ गई। इसको मान लो इक्वेशन नंबर वन कह दो। फिर क्या करना है, फिर आपको अब की बार del u by del y निकालना है, फिर वही काम करेंगे, del u by del a del a by del y plus del u by del B, del B by del Y, del U by del C, del C by del Y, sorry <laughs> Y होगा, यहाँ पे वाई होगा। तो del U by del A क्या होगा, we don't know, तो हम del U by del A लिख देंगे। क्या ए वाई का फंक्शन है? देखिए यहाँ पर ए हमने क्या माना था, two x minus three y, बिल्कुल वाई का फंक्शन है, माइनस थ्री है, तो डिफ्रेंशिएट जब करोगे तो ये हो जाएगा माइनस थ्री। फिर del U by del B है, क्या बी फंक्शन है वाई का? देखो यहाँ पर बिल्कुल बी भी फंक्शन है वाई का, three y minus four z है, तो यहाँ पर डिफ्रेंशिएट करोगे तो ये आपके पास थ्री आ जाएगा। फिर हो जाएगा del U by del C, क्या सी वाई का फंक्शन है? देखिए जा करके, नहीं, सी वाई का फंक्शन नहीं है, तो सी का वाई का फंक्शन नहीं है तो बच्चों यहाँ से आ जाएगा जीरो। तो आपके पास क्या बचेगा, थ्री, यहाँ से बचेगा minus del U by del A plus del U by del B, ये रहेगा। थ्री को अगर हम उधर ले जाएं तो जाएगा one by three del U by del Y is equal to minus del U by del A plus del U by del B. इस तरह से हमें अपनी दूसरी इक्वेशन मिल जाती है। और एक ख़ास बात देखोगे यहाँ पर जो लेफ्ट हैंड साइड है एक बटा तीन del U by del Y का, ये हमारे पूछे जाने वाले सवाल का भी हिस्सा है, एक बटा तीन del U by del Y का भी हिस्सा है। अब मामला होता है तीसरा टर्म एक बटा चार del U by del Z करना है, तो इसका मतलब हमें करना क्या है, हमें यहाँ पर del U by del Z निकालना है। चलिए भाई निकाल लेते हैं del U by del Z. तो आपने यू का फंक्शन माना del U by del A, del A by del Z, वही काम डेल you by del, गड़बड़ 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 गड़बड़, कैसे जाएं पीछे, हम्म, तो del U by del B, del B by del Z, del U by del C, del C by del Z, ये हो गया हमारे पास। जब डिफ्रेंशिएट करेंगे, अब देखो ए कितना माना था, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ए हम लोगों ने माना था two x minus three y. अच्छा बी कितना माना था, बी माना था three y minus four z, और सी कितना माना था, सी माना था four z minus two x. तो ए जेड का फंक्शन है नहीं है, तो इसका मतलब ये जीरो आ जाएगा, इसकी वैल्यू जीरो हो जाएगी। क्या बी जेड का फंक्शन है, बिल्कुल है फंक्शन, और इसकी वैल्यू आ जाएगी माइनस चार, डिफ्रेंशिएट करोगे इसको तो यहाँ से माइनस चार। क्या सी जेड का फंक्शन है, बिल्कुल सी जेड का फंक्शन आ जाएगा प्लस चार, तो इसकी वैल्यू आ जाएगी प्लस चार। तो यहाँ पर आंसर क्या है, अब इसको मैं सॉल्व करूँगा तो आपके पास क्या क्या आ जाएगा, del U by del Z is equal to del U by del A into zero minus four del U by del B plus four del U by del C. तो यहाँ से फोर बाहर हो जाएगा तो minus del U by del B plus Del u by del c ये बचेगा और चार उधर ले जाओगे तो एक बटा चार del u by del z बराबर minus del u by del b plus del u by del c आ गया। अब सबको जोड़ना है, ये मान लो इक्वेशन नंबर तीन है, सबको जोड़ोगे तो क्या जोड़ना है, एक बटा दो del u by del x, फिर एक बटा तीन del u by del y, फिर एक बटा चार del u by del z. Right hand side क्या है जरा देख लेते हैं, del u by del a minus del u by del c, तो ये हो जाएगा del u by del a minus del u by del c. Equation number एक, दो से रखोगे तो हो जाएगा minus del u by del a plus del u by del b, और इक्वेशन नंबर तीन से हो जाएगा minus del u by del b plus del u by del c. तो अब क्या क्या हुआ, del u by del b ये कैंसिल हो गया, प्लस माइनस सी वाला मामला भी कैंसिल हो गया, ए वाला मामला भी कैंसिल हो गया, क्या बचा जीरो। तो कुल मिला के आपको वही प्रूफ करना था, वो आ गया कि one upon two del u by del x, one point three del u by del y del one upon four del u by del z is equal to zero. This is a question, easy question है, थोड़ा सा ध्यान दे करके करने वाला है, लेकिन आपको आंसर इससे मिल जाएगा। दिस इज, ये अच्छा क्वेश्चन है और इस तरह क्वेश्चन मुझे नहीं लगता है कि गलत होने की हालात में होने चाहिए, आपको ये ठीक से आने चाहिए। हम्म।